हेलो दोस्तो नमस्ते राम राम कैसे हैं आप सब यह देखिए आज मैं आपको एक जैकिट डिजाइन बनाना बताऊंगी यह देखिए कितना सुन्दर डिजाइन है और यह डिजाइन आप जैंट्स के स्वेटर लेडिज कारडिगन गल्स टोप वगरा में आप बना सकते हैं बहुत सुन्दर लगने वाला ऍडिजाईन है और इसमें मैंने एक लेडिज जैकिट है और इसमें फ्रेंट वाले जो पर्ट है इनमें 60,60 फंदे हैं। जैकिट ट्यार होगी फिर मैं इसके पर्ट की विडियो डालूँगी और यह देखिए इसकी जो है 17 इंच लेंथ करने के बाद मैंने ये मुड़े की गटाई करी है मुड़े की गटाई फ्रेंट वाले पार्ट की है पांच, चार, तीन, दो, एक की और फिर गटाई खतम करने के बाद इधर से फिर हमने गला गटाया है एक एक फंदे का और यहां 22 फंदे रखे हैं इसमें और यह पोकिट बनाने का जो तरीका है यह मैंने पहले वीडियो में शेयर किया हुआ है आप देख सकते मेरे चैनल में इस तरीके से 30-30 फंदे की यह मैंने पोकिट बनाई है और अब हम यह डिजाइन बनाएंगे यह देखिए यह डिजाइन बनाने के लिए मैं थोड़े से फंदे डाले है और यह जो डिजाइन है यह टोटल यह केबल से लेके और तीन और दो उल्टे हैं पांच और नो फंदे यह हैं 14 और पांच यह हैं यहां से यहां तक 19 फंदे हैं और एक एक फंदा में एक्स्टर लिया है साइड में 19-19 फंदे का यह है और आप अपने हिसाब से उसको सेट कर सकते हैं डिजाइन को अब हम इसमें बनाएंगे यह एक एक फंदा में एक्स्टर लिया है और वैसे यह 19 फं देखें, मैंने तीन फंदे मैंने केबल के लिए है ये वाला जो और दो फंदे है उल्टे मानलो शुरू करना हो तो इस तरीके से हमझे शुरू करना होगा तीन सीधे दो उल्टे साइड में आप जितने फंदे रखना क्याएं वो रख सकते हैं अब यह देखिए, यह जो डिजाइन है, इसको मालो शुरू करना हो, तो हम ऐसे करेंगे, तीन फंदे जो हैं हम शुरू के बना लेंगे, और जो छे फंदे हैं, यह नो फंदे हैं ना डिजाइन वाले, तो नो फंदे में से तीन फंदे हम सीधे बनाएंगे, जब हमें डिज जाएन शुरू करना होगा और छे फंदों पर आम ऐसे डबल लपेट करेंगे कि यह देखिए अब इन नो फंदे में से आमने तीन फंदे सिंगल बनाए हैं और छे फंदे पर आमने डबल लपेट किया हैं फिर अम दो फंदे उल्टे बनाएंगे और तीन फंदे सीधे अब उल्टी सलाई में आप ध्यान से देखना एक बार डेजाइन इंको कि यह एक फंदा जो मैंने बनाया हुआ है उल्टा और तीन फंदे सीधे जो केबल वाले हैं इधर से उल्टे बनेंगे और दो फंदे जो यह उल्टे लिए हुए है यह वाले अब हम यह जो नो फंदो का डिजाइन है यह कैसे बनाएंगे अब जो यह लपेट किया हुआ है यह खोलेंगे यह छे फंदे हम खोल लेंगे छे फंदे खोलने के बाद इनको हम उल्टे आत की सलाई में डालेंगे अब यह देखिए छे फंदे हैं अब इनको हम ऐसे यह जो पीछे वाले तीन फंदे हैं इनको तीनों को हम ऐसे करेंगे ऐसे और फिर आम इन तीनों फंदों को लेके ऐसे इनको आप इन निकालेंगे, इन では चतती तेसेясं निकालें लिए। अब हम इस इसी की हम इसी फंड में इसी सलाई में इन फंड में डालने ट्लिक्ट ज़िए हैं इन गीत इस तीन से संदे बड़ा बनाद ईन कृहरा को पेछले में पीछफ निकाले में हैंनो पास्वा म१ं एक संद मता छे फंदों को हम उल्टे ही बनाएंगे लेकिन इनको बदल के बनाएंगे हम इस तरीके से देखें ऐसे अब हम जो तीन फंदे यह अमारे सीधे लिए थे हम वह तीन फंदे बनाएंगे कि यह हर सलाई पर डिजाइन बनता है और सुन्दर बहुत लगता है बनना हुआ यह देखे अब फिर आप इसको यह जो नो फंदे हैं इनको आम अब कैसे बनाएंगे इसको थड़ा सा ध्यान से आप देखना यह तो तीन फंदों का केबल है यह इस तरीके से आम इसको पलट देंगे चार सलाई के बाद पलटना होता है और दो फंदे यह जो हैं डिजाइन के उल्टे अब देखिए पहले हमने जब लपेट किये थे डबल तो तीन फंदे बनाने के बाद छे फंदे लाश्ट वाले हमने लपेट किये थे अब की बार हम शुरू वाले छे फंदों में लपेट करेंगे एक दो तीन चार पांच और छे और यह जो लाश्ट वाले तीन हैं इनको हम सीधे बनाएंगे यह देखें फिर दो फंदे जो उल्टे हैं वह और यह जो केबल है इसको हम पलतेंगे अब उल्टी सलाई आप ज्यान से देखना यह जो केबल वाले फंदे हैं यह तो हम इदर से उल्टे बनाएंगे बनाएंगे दो और जो चैश्य यह डिजाइन वाले 9 फंदे हैं अब इनको आप देखें यह जो 3 फंदे हमें सीधे बनाएं यह तो हम इदर से उल्टे बना लेंगे आप हम यह लपेट खोलेंगे इनकी अब इम दो का अब यह लपेट खोनने के बाद यह वाला जो डिजाइन है यह हम पहले पहले वाले में तो हमने ऐसे तीन फंदे में से तीनों ऐसे किये थे ऐसे निकाले थे इस बार हम एक-एक करके ऐसे निकालेंगे बनाएंगे इनको एक-एक करके तीन फंदों पेसे उतार के ऐसे बनाने हमें पीछे वाले हैं लेकिन हम इस तरीके से इनको बनाएंगे पहले और फिर हम ये तीन बना लेंगे तो ये जो डिजाइन है ना हमारा ये बदल जाएगा ये देखें एक बार हमारा डिजाइन ऐसे हो जाएगा और एक बार ऐसे हो जाएगा तो अगली बार फिर अब हम पहले हमने इधर को लपेट किया तो फिर हम इन तीन छे फंदों को इधर वाले लपेट करेंगे अगली बार हम इधर वाले छे को लपेट करेंगे और फंदे निकालने का तरीका वो ही होगा एक बार फिर आपको मैं बता देती हूं पहले ही सीधे फंदे बना लेती हूं देखे अगर मानलो जैसे हम पहले जैन डालेंगे शुरू करना हो तो फिर वैसे ही रिपीट करेंगे जैसे हम पहले फंदे तो सिम्पल बनालेंगे और लास्थ वाले छे फंदों पर हम लपेट करेंगे पहले हमने सिंपल बनाएं फिर छे फंदे पर हमने लपेट किये और अब मैं यह बना के फिर दिखाती हूँ देखिए अब हम इन उल्टी सलाई में इनको फंदों को खोलेंगे छे फंदे जो हमने डबल लपेट किये थे जो तीन फंदे सीधे बनाने के बाद तीन पर हमने लपेट किये थे वह छे के छे हम खोलेंगे और इनको उल्टी सलाई में ले लेंगे और तीन फंदे ऐसे लेके है देखे ऐसे और फिर इसी डालेंगे और इनको एक कर के बनाएंगे ऐसे ठंदा थोड़े चीदे करने हम देख लेंगे इस तरीके से क GP हम इसे इल्टे बना लेंगे पोरे में तीन कώνक यह जो वाले इधार वाले हैं यह यह देखिए इस तरीके से होंगे यह फिर अब यह बना के फिर वापस आती हूं फिर दिखाती हूं देखिए पिछली बार हमने तीन फंदे बनाने के बाद छे फंदे लपेट किये थे इधर वाले इधर वाले अब की बार हम शुरू वाले लपेट करेंगे छे नो फंदे मे और ये सब हम तीन फंदे सीधे बनाएंगे अब मैं ये बना के फिर उल्टी सलाई में इन वाले फंदों को कैसे करना एक बार और बता देती हूं अब देखिए हम इन फंदों को खोलेंगे हर बार हमें इन फंदों को बनाने का तरीका अलग है इस बार हम इनको यह छे फंदे हैं तो इनको एक-एक फंदे को ऐसे निकाल के बनाएंगे यह देखिए इस बार यह यह तीन फंदे यह यह देखिए कितना सुन्दा डिजाइन है आप यह जैकिट स्वेटर किसी भी उसमें बना सकते हैं और कैसा लगा आपको आप मुझे कमेंट में लिखकर ज़रूर बताना